आज मैं आपको यह ऐसा पेस्ट बना कर दिखाने वाली हूँ जो आपके चाहे तो आपके कोनों की हडियों की समस्या हो या आपके गुटनों की हडियों की समस्या हो या आपके जो एडियों में समस्या हो या आपके गर्दन में समस्या हो या आपकी कमर की समस्या हो या आपक तक टक की आवाज आती है आपके जो है हाथ पर सूच जाते हैं तो इन सबी समस्याओं को दूर करने के लिए मैं आज यह पेस्ट लेक्ट यह यह पेस्ट बनेगा कैसे और इसका इस्तमाल कैसे करना है यह मैं अभी आपको करके दिखाने बाद में तो सबसे पहले आपने क्या जमाने में और आज के जमाने में भी लोग जो है सुबह उठकर चना और गुड़ खाना पसंद करते हैं इससे क्या होता है हमारे शरीर की जो हडिया है उनको मजबूत ही मिलती है और हमारा जो शरीर वह बिल्कुल जो है एनरजी भरा रहता है आपने देखा होगा हमारे जो गुटने हैं इससे बहुती जादा जो है मजबूत हो जाते है अगर आपको नसों की कोई दिक्कत आपकी नसे कमजोर है या आपकी नसे बहुत जादा विक पड़ गई है तो उन सभी समस्याओं को जो है दूर करने के काम आता है तो अपने क्या करना है यह गुड़ का आप और फिर इसका इस्तमाल कैसे करना है कौन से कौन से पार्ट पर इस्तमाल करना है यह मैं आपको बताने वाली हूं तो इसके बाद आपने क्या करना है हलोदी जो होती है, हलदी ओती हो हमारे शरीर बोट ही जादा फाइदे मंदा हूं कि आपके गुटनों में से तक तक क्या वह आज आती है यह आपके गुटनों में से ग्रीस खतम हो गया आपके शोल्डर में जो है आपके कंदों में जो है बहुत ही ज़्यादा जकडन रहते हैं या आपकी अल्बोज आप मोड नहीं पाते हैं या आपको हाथ उपर उठाने में बहुत ही ज़्यादा समस्या हो रही है तो इन सबी समस्यां को भी यह दूर करने का काम करेगी इसके कि जो हमारे स्कीन पर जो किटानों होते हैं उनको यह मिटाने का काम करता है और हमारी जो तवच्चा है उसको भी एक अलग से जान देता है तो यह देखे अब यह आपका पेस्ट बनकर त्यार हो गया है अम्माल लीजे कि आपके जो है यहां पर आपके कोहनी में बहुत दर् कि आप अपनी कोहनी को मोड भी नहीं पाते हो तो आपने उस सिच्चेशन में क्या करना है आपने इसको हाथ पर लगाना है और हाथ पर लगा कर जो है आपने इसको इस तरीके भूड की गरमाहट चालदीख सरसोू के या दर्ब disability खत्म वो गई हैгजियों के अपने दो मिन demasiado करने खाई सब्कॉर्ण के साथ हाथने थंडे पानि के साथ आंपने हातों को दो मैं आपके गुठनों में दर्द रहता है आपके यहां पर गाठीया की समस्या हो गई है आपको जो गुठने के नीचे भी दर्द रहता है यहां के साईड में बहुत ज़दा पेन रहता है या आपकी घ्रीज खतम होगी आप थोड़ा सा चल रही है आपको टक-Tक तक आवाज आ ही है आपको सीडिया चड़ने में परेशानी हो रहे है या आप खाना बनाते समय खड़े भी नहीं हो पाते हो धंग से तो उस सिट्रिवेशन में भी मैं आपको बता दू आपने यह पेस्ट लेना है और इसको जो है अपने गुटने पर अच्छे तरीके से इस तरीके से आप आपने से मालिश करनी है और मैं आपको मालिश बता दू आपने जो है गोल सरकल में यानि यानि क्लोकवाइज और एंटी क्लोकवाइज आपने साज करनी है और पिर मसाज करने के बाद आपने क्या करना है इसको इसी तरीके से दो मिनिट तक लगे रहने देना है इससे आप समस्या ना ले कभी आप यह सोचेगे कि आपकी पैर पर चीटी आ जाएंगी या कोई और समस्या आ जाएगी इससे कोई भी समस्या ने होगी इससे क्या होगा आपके जहां भी हडियों का पेन है वहां आपको बहुत ही ज़्यादा गर्माहट मिलेगी गर्माहट मिलने के विज़े से आपका ब्लड सैल्कुलेशन चलेगा आपके टक टक की आवाज आ रही थी आपकी नसों की ब्लोकेस थी आपके नसों में कमजोरी आई हुई थी या आपकी न ने पानी से आप इसको साफ कर सकते हैं और अगर आप हमारे चैनल की और भी वीडियो देखना चारहें तो हमारे पेज को लाइक जरूर कीजिए धन्यवाद